So hey guys welcome back to the new video. So आज अपन लोग बात करने वाले हैं 2023 Bajaj Avenger 220 Cruise के बारे में। तो क्या आप लोगों के लिए ये 2023 में भी अच्छा ऑप्शन होने वाला है? तो अपडेटेड बाइक अपने पास फाइनली आ चुकी है। प्राइसिंग की बात करते हैं तो ऑन रोड जयपुर आप लोगों को एवेंजर 220 Cruise कॉस्ट करने वाली है वन लाख सेवेंटी फोर थाउजेंड के अराउंड। एक लाख चौहत्तर हज़ार आप लोगों को 220 Cruise 2023 में ऑन रोड जयपुर कॉस्ट करने वाली है। तो उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों को अपन बात करने वाले हैं कि क्या कुछ बाइक में मिलता है, क्या ये एक अच्छा ऑप्शन होता है लेना यानी कि परचेस करना, क्या आप लोगों के लिए एक समझदारी वाला फैसला होने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। बाइक की की से तो कुछ इस टाइप की आपकी की रहने वाली है, काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज है और जो रेगुलर वाला पैटर्न आता है वो ही रहने वाला है। एवेंजर आप लोगों को पता ही है, इग्निशन आप लोगों का साइड पे रहता था और हैंडल लॉक अपना रहता है यहाँ पर। तो कुछ इस टाइप से पूरा इग्निशन का सेटअप यहाँ पे रहता है। इग्निशन अपन ऑन करते हैं तो ये आपका लाइटिंग सेटअप ऑन रहने वाला है। हेडलैम्प आपका हेलोजन प्लस एलईडी कॉम्बिनेशन में रहने वाला है। एक ये साइड वाले पार्ट जो है इग्निशन के साथ ऑन रहने वाला है, एलईडी में ये वाली चीज़ ही रहने वाली है। बाकी आपका हेडलैम्प जो है ये हेलोजन है, प्लस जो आपका इंडिकेटर्स हैं ये भी हेलोजन में ही रहने वाले हैं। तो काफ़ी अच्छी क्वान्टिटी में प्लस काफ़ी अच्छी क्वालिटी का क्रोम भी आप लोगों को यहाँ पर मिलने वाला है, स्पोक व्हील मिलने वाले हैं, प्लस एक जो एमआईडी सेटअप है उसके आसपास भी काफ़ी क्रोम का सेटअप मिलता है, एग्जॉस्ट भी क्रोम में है। तो ये चीज़ें आप लोगों को काफ़ी अच्छी देखने में लगती है। एक भाई एवेंजर की अगर अपन बात करते हैं ना, तो इंडिया की एक कह सकते हो सबसे कंफर्टेबल बाइक इसको आप लोगों ने कह सकते हो कम बजट में। ऐसे तो फिर भाई अपन बात करेंगे तो बहुत सारी बाइक्स है, पर इस प्राइस रेंज में वन लाख सेवेंटी फोर थाउजेंड में काफ़ी अच्छा ऑप्शन ये ना आप लोगों के लिए आज भी हो जाता है। लगभग ट्वेंटी बी एच पी के अराउंड आप लोगों को यहाँ पर पावर भी मिल जाता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी भी काफ़ी अच्छी है, थर्टीन लीटर का फ्यूल टैंक है। प्लस जो इसका बाइक आपको एवरेज देती है, माइलेज देती है ना, वो भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है। और जो सेटअप है आप लोगों को पता ही है, काफ़ी लेजेंडरी प्रोडक्ट ये बाइक ना बन चुकी है और 2023 में अपडेट होने के बाद आ चुकी है। कलर ऑप्शन की बात करते हैं तो एवेंजर 220 आप लोगों को दो ही कलर ऑप्शन में अवेलेबल रहने वाली है। एक रहता है आपका व्हाइट और दूसरा कलर ऑप्शन है ना ये वाला, एक कह सकते हो कॉफ़ी ब्राउन टाइप, और दो या तीन अलग अलग शेड्स भी आप लोगों को इसके मिलते हैं देखने को। ये ना कई बार ब्लैक भी आपको फील होगा, पर ब्लैक ये नहीं रहता, एक ब्राउनिश टोन इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा। स्टार्ट करते हैं फ्रंट से कि क्या कुछ आप लोगों को रहने वाला है। क्रोम में ही अपने रियर व्यू मिरर भी रहने वाले हैं, प्लस एक काफ़ी अच्छे साइज़ का आप लोगों को ना विंड स्क्रीन मिल जाता है, जिससे कि भाई ये गाड़ी ना आप लोगों के लिए टूरिंग के लिए काफ़ी एक अच्छा ऑप्शन हो जाता है। तो विंड ब्लास्ट आप लोगों को बिल्कुल इसमें ना नहीं लगना। यहाँ पर भी क्रोम का यूज़ आप लोगों को अंदर से देखने को मिलेगा और विंडशील्ड को आप लोग ना रिमूव भी कर सकते हो अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग, या फिर इसको आप लोग ना अगर इसको बाइक ले रहे हो तो मैं रिकमेंड करूँगा कि इसके ऊपर आप अच्छी क्वालिटी का पीपीएफ या फिर कहीं अच्छी रिनॉन्ड जगह से सेरामिक भी इस पर करवा सकते हो ताकि ये स्क्रैचेस से बच सके। यहाँ पर देखते हैं तो ये आपका पार्ट रहने वाला है ग्लास में, ये फाइबर नहीं है। नंबर प्लेट की प्लेसिंग आपकी यहाँ पर आने वाली है। सस्पेंशन ट्रेवल बाइक की कैटेगरी के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छे साइज़ का मिल जाता है। प्लस आप लोगों को फ्रंट में यहाँ पर ना डिस्क देखने को मिलता है और रियर में अपना ड्रम ही रहने वाला है। ब्रेकिंग की बात करते हैं, सस्पेंशन सेटअप की बात करते हैं तो ये आपका रहने वाला है एंड्योरेंस का। यहाँ पर देख सकते हो एंड्योरेंस की पूरी मार्किंग भी आप लोगों को मिल जाती है। तो इस टाइप का कुछ आप लोगों को टू एटी एम एम का फ्रंट में डिस्क मिल जाता है विद सिंगल चैनल एबीएस।
यहाँ पर अपना रिफ्लेक्टर आ जाता है जो कि मैंडेटरी वाला पार्ट है। एमआरएफ का ये टायर रहने वाला है। टायर की ग्रेडिंग देख लेते हैं तो ये आपका रहने वाला है 90 सेक्शन का 90 90 17 इस टाइप से अपना फ्रंट टायर हुआ। मडगार्ड देख सकते हो जैसा कि पहले से शेप आ रहा है वही वाला शेप अभी भी है। काफ़ी अच्छा एरिया ये ना कवर कर लेता है। ये रहा भाई आपका रेडिएटर यूनिट। तो लगभग कह सकते हो थ्री लेयर या फिर फोर लेयर वाला आप लोगों को ये ना रेडिएटर का सेटअप भी रहने वाला है। सेम है जैसा कि अपना पल्सर 220 में भी आया करता था, वही वाला पैटर्न ये आप लोगों को अभी भी मिल रहा है। ये रहा भी आपका क्रोम में ही लेग गार्ड्स का सारा सेटअप, प्लस इसकी जो एक बाइक की कैटेगरी है उसके अकॉर्डिंग ना फुटपेक्स की जो प्लेसिंग है वो भी काफ़ी आगे है। अपोजिट साइड से एक पूरा रिम का सेटअप देख लेते हैं तो कुछ इस टाइप का अपना पूरा जो स्पोक व्हील वाला पैटर्न रहने वाला है। अब आ जाते हैं भाई साइड प्रोफाइल पे। तो साइड प्रोफाइल पे फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात आपने हो ही चुकी है, तेरह लीटर का टोटल फ्यूल टैंक है। सीट हाइट की बात करते हैं तो ये आपकी रहने वाली है सेवन फोर्टी फोर एम एम की, सात सौ चौवालीस एम एम की सीट हाइट है। और सीट कंफर्ट की तो बात ही मत करो, सोफे वाला फील यहाँ पर आप लोगों को मिलता है। और सीट हाइट के साथ साथ पिलियन कंफर्ट भी ना काफ़ी अच्छा है, मतलब एक बैक रेस्ट भी मिल जाता है। तो लॉन्ग राइड्स के लिए भाई ये बाइक ना काफ़ी अच्छा ऑप्शन आप लोगों के लिए हो जाता है। और अगर कोई भाई बजाज से देख रहा है तो एवेंजर ना बड़े इंजन के साथ आना चाहिए इंडिया में। लगभग कह सकते हो एवेंजर 400 हुई डोमिनर के साथ कुछ इंजन में एक रीट्यून करके कुछ एवेंजर के लिए भी ऐसा इन फ्यूचर में आना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं है कि ये डिसकंटिन्यू हो जाए, जैसे कि पल्सर 220 डिसकंटिन्यू हो चुकी है, एवेंजर वही चलता रहना चाहिए। और मैं तो कहता हूँ कि 220 भी वापस से रिटर्न आना चाहिए सेम डिज़ाइन के साथ। रियर लुक बाइक का कुछ इस टाइप का है। टेल लैंप ऑन होने के बाद ये रहा आपका लुक। इंडिकेटर अपने फ्रंट वाले जैसे ही रहने वाले हैं। एवेंजर की ब्रांडिंग आप लोगों को बैक रेस्ट पे भी मिल जाती है और इसकी भी पैडिंग काफ़ी अच्छी मिल जाती है। प्लस ये वाला पार्ट भी आपको क्रोम में ही रहने वाला है, ये चीज़ भी आप लोग रिमूव कर सकते हो, अपनी चॉइस के ऊपर मैटर करता है। यहाँ पर देखते हैं तो सस्पेंशन सेटअप आपको वही ड्यूल हाइड्रोलिक स्प्रिंग वाला सेटअप ही रहने वाला है। रियर में यहाँ पर आप लोगों को मिलता है 130 थर्टी एम एम का ड्रम। एबीएस अपना सिंगल चैनल ही है, पर यहाँ पर हो सकता है एक ना एक जो अपना कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम वाला सेटअप रहता है उसके आप लोगों को ये चीज़ सेंसर विजिबल है। एमआरएफ का ही ये भी टायर रहने वाला है। 130 90 15 17 अपना फ्रंट था, रियर आपका रहने वाला है 15। तो देख सकते हो बाइक की कैटेगरी के अकॉर्डिंग टायर का जो वॉल साइज़ है ये आप लोगों को थोड़ा सा बड़ा देखने को मिलता है। एग्जॉस्ट का सेटअप कुछ इस टाइप का रहने वाला है, क्रोम में है और काफ़ी क्लियर ये वाला क्रोम मिल जाता है। यहाँ पर पिलियन के लिए आप लोगों को दो फुट रेस्ट मिल जाते हैं, मतलब एक अपना एक्सटेंडेड वाला पार्ट आ जाता है ये वाला, और ये आपका प्रॉपर एडजस्टेबल आ ही जाता है। स्टिकरिंग देख लेते हैं तो स्टिकरिंग आप लोगों को टैंक पे और साइड पैनल पे ही देखने को मिलती है। टैंक पे कुछ इस टाइप का आप लोगों को एक सिल्वर वाला टोन यहाँ पर देखने को मिलता है, प्लस एक ब्राउनिश टोन अलग शेड यहाँ पर आप लोगों को आ जाता है। ये रहा अपना एवेंजर का जो पूरी ब्रांडिंग जो हमेशा से चला आ रहा है, सेम उसी फॉन्ट में अभी भी आ रहा है। साइड पैनल पे देखते हैं तो 220 क्रूज का एक स्टिकर आप लोगों को साइड पैनल पे भी रहने वाला है। अब आ जाते हैं अपोजिट साइड पे देख लेते हैं।
क्या कुछ अपना अपोजिट साइड पे रहता है। तो ड्यूल हेड आपको गियर लीवर मिल जाता है। फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ एवेंजर 220 क्रूज आती है। चेन का सेटअप ओपन वाला ही है, स्पॉकेट का साइज़ भी काफ़ी अच्छा है। एक आपका साड़ी गार्ड आ जाता है जो कि आप लोग रिमूव कर सकते हो। प्रैक्टिकलिटी के लिए भी बाइक आप लोग मतलब एक डेली रूटीन के लिए बाइक यूज़ करनी है, सेंटर स्टैंड भी मिल जाता है। साइड स्टैंड ये रहा, साइड स्टैंड इंजन का टॉप भी आपको मिल जाएगा। अब देख लेते हैं भाई फ्यूल टैंक पे। तो फ्यूल टैंक पे आप लोगों को यहाँ पर दो एम I D setup मिलने वाले हैं। ये है अपना फुल डिजिटल और ये आप लोगों को सारी वार्निंग लाइट्स यहाँ पर देखने को मिलती है। क्रोम वाला पार्ट आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। प्रॉपर मेटल में ही आपका फ्यूल टैंक रहने वाला है और फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात अपनी हो चुकी है। स्विचेस देख लेते हैं। तो ये रहा अपना पास वाला स्विच, ये देख सकते हो। तो ये रहा अपना high beam, low beam indicator. Single buzzer में काफ़ी लाउड ऑन मिल जाता है। राइट साइड पे देखते हैं तो किल स्विच आ जाता है, जैसा कि शेप एवेंजर में शुरू से चला आ रहा है ना, स्विचेस का सारा शेप आज भी वही है। ये है अपना हेडलैम्प ऑन और ऑफ करने के लिए एक स्विच और ये रहा आपका स्टार्टर। क्रोम में ही आप लोगों को बार एंड्स भी रहने वाले हैं, प्लस ग्रिप कवर जो है ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी के मिलने वाले हैं। और ब्रश क्रोम में अपना रहने वाला है लीवर्स, क्लच लीवर भी कवरिंग के साथ और ब्रेक लीवर भी। तो ये सब आपको सारा सेटअप क्रोम में ही रहने वाला है, मतलब ब्रश क्रोम में। हैंडल बार का सेटअप कुछ इस टाइप का है। सो एक बार मैं आप लोगों को राइडर्स पॉइंट ऑफ व्यू भी दिखा देता हूँ। तो ये भाई मैं बाइक पे आ चुका हूँ और ये है भाई मेरा riders point of view. M I D setup fully digital वाला ही रहने वाला है। एवेंजर की पूरी ब्रांडिंग आप लोगों को यहाँ पर भी देखने को मिलती है। क्रोम में ही अपना हैंडल बार का सेटअप भी रहने वाला है। थोड़ा सा बड़ा है, इसको हो सकता है आप लोग ना आफ्टर मार्केट में इसके काफ़ी ऑप्शन भी मिल जाएंगे, मतलब जो पहले की एवेंजर में आया करता था। अगर आप लोगों को ये वाला सिटिंग स्टांस नहीं चाहिए, थोड़ा सा अपराइट वाला, तो आप लोग ना ओल्ड वाला भी लगवा सकते हो। एम I D देख लेते हैं, स्टार्टअप कुछ ऐसा है क्रूज 220 और ये है भाई यहाँ पर सारी वार्निंग लाइट्स ही अपनी आनी है और एम I D आप लोगों को मेन यहाँ पर रहने वाला है। ये है भाई आपका स्पीडोमीटर, अभी जो हो रहा है ऑडोमीटर ट्रिप वन यहाँ पर है। साइड स्टैंड डाउन है तो साइड स्टैंड की ये रही वार्निंग और आपका क्लॉक आ जाता है। फ्यूल गेज अपना ये रहा और अच्छा दोनों ही साइड आपका फ्यूल गेज ही रहने वाला है, एम्प्टी और फुल। यहाँ पर ये चीज़ रहने वाली है। तो ये हो जाता है। चेंज करके देखते हैं क्या क्या है। तो ये आ जाता है trip two trip one, okay. और ये आ जाता है क्लॉक सेट करने के लिए, तो सिर्फ ऑडोमीटर और दो आपके ट्रिप मीटर। सो बात कर लेते हैं इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो 220 सीसी का ऑयल कूल्ड आप लोगों को यहाँ पर इंजन मिल जाता है फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ। 19.3 bhp का पीक पावर और 17.55 Nm का आप लोगों को यहाँ पर टॉर्क मिलने वाला है। जीरो टू हंड्रेड जो कंपनी क्लेम करती है वो रहने वाली है 12.3 सेकंड्स में। टॉप स्पीड जो कंपनी क्लेम करती है वो रहने वाली है लगभग 125 130 के अराउंड। ये बाइक इतना कर लेगी भाई, वन टू ट्वेंटी सीसी का इंजन है और काफ़ी फेमस इंजन है ये ना, जिसको कि अब सिर्फ एवेंजर में ही ये यूज़ हो रहा है। अब बात कर लेते हैं भाई प्राइसिंग की। तो प्राइस आप लोगों को मिली चुकी है लगभग वन लाख सेवेंटी फोर थाउजेंड आप लोगों को on road Jaipur Avenger two twenty cruise cost करने वाली है। बाइक का जो व्हील बेस है वो रहने वाला है फोर्टीन हंड्रेड नाइन्टी एम एम का। सो ये वो भाई अपना पूरा वीडियो कंप्लीट एवेंजर 220 क्रूज 2023 के बारे में। बाइक आप लोगों को कैसे लगी और जो चीज़ मैंने कही है कि एवेंजर ना बड़े इंजन के साथ आना चाहिए, तो उस चीज़ से कौन-कौन एक मतलब मेरे साथ एग्री करता है वो चीज़ भी कमेंट में ज़रूर शेयर करना। करते हैं अपना ये वाला वीडियो एंड और मिलते हैं अगले वीडियो के साथ इसी के नेक्स्ट डे। जब तक के लिए ध्यान रखो खुद का भी, घर वालों का भी और आपकी गाड़ियों का भी। Take care, bye bye.